नमस्कार दोस्तों स्वागत करतों आप सभी को टिकिराच यूटूब चैनल पर आजके इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इंडियन आवरसीस बैंक या फिर किसी भी बैंक एकाउंट का एड्रेस को कैसे आप चेंज कर सकते तो दोस्तों जानने के लिए इस भाई देता हूं कि यहाँ पर आप 2 तरीके से अपना ओद्रेस दिर्ड markets यहाँ पर बदल सकते ऐलागफ ज्यादा बैंक वेकि क्या होता है कि आपको की UC फोर्म dio ओता है वहाँ को जितना भी आपकाने टेस्ट Update होता है वह Hadress हो गया mobile number चेंज करना हो गया तो वह KYC form आपको बढ़ना होता हुआ ठीक है लगबग हर बैंक में वह आपको Customer request form जिससे KYC भी कहते हो आपको बरना होता है ठीक है दूसरा तरिका जोह है दोस्तों वह दूसरा तरिका आपको heading में लिखना है यापे to the branch manager उसके बाद में आपका bank का नाम लिखना है ठीक है और उसके बाद में आपको यहाँ पर branch name लिखना है आपका branch का नाम जो है वो आपको लिखना है उसके बाद में branch का address पूल एडरेस आपको यहापर लिखना है उसके बाद में दोस्तों यहाप को डियर सर या फिर मैम जो भी है आपको यहापर लिखना है व्सके बाद में subject आपका रहेगा request regarding change of address दे सकते हैं थीक है यह आपको देना है उसके बाद में आपको नीचे पे लिखना है paragraph में This is to inform you that I have recently relocated to Delhi from Gurgaon केने का मतलब यह है कि यहाँ पर आप जो है relocated हो चुके है Delhi में गुरगाओं से पहले आप गुरगाओं में रहते थे अभी Delhi में आ चुके है तो यह आपका हिसाब से आप जहाँ पर shift हो गए है वो आपका हिसाब से यहाँ पर लिख लीजेगा ठीक है उसके बाद में I have been transferred on behalf of my company तो आपको यहाँ पर एक छोटा सा reason देना होगा किस वज़े से आप उस address पर transfer हो गए है वो आप चाओ तो यहाँ पर दे सकते है उसके बाद में I have a saving account in your bank account number आपको यहाँ पर बरना है और उसके बाद में I would request you to update this information in your records the information provided below is regarding my change of address उसके बाद में आपको old address यहाँ पर लिखना है और यहाँ पर पुराना address यहाँ पर full address आपको यहाँ पर लिख देना ठीक है उसके बाद में यहाँ पर new address लिख के आपको यहाँ पर यहाँ पर आपको नया वाला address आपको यहाँ पर बरना है यहाँ पर नया वाला address बर दिजेगा उसके बाद में नीचे में आपको लिखना है If you have any query regarding the location or direction of the address feel free to contact me I will be leaving residing at the new address provided So please send all the correspondence on this address ठीक है उसके बाद में आपको यहाँ पर thanking you दे देना है ठीके और आप चाहो तो नीचे में यहाप अपना account number दे सकते हो CIF number दे सकते हो और नीचे में आप अपना mobile number भी दे सकते हो ठीके उसके बाद में आपका नाम यहाप लिखना है नीचे आपको signature देना है और यह form जाके अपना bank में branch manager को submit कर देना है दोस्तों देखिए बहुत से bank जो है ऐसा letter को जो है accept नहीं करते हैं वो खुद से अपना form ही देते हैं तो यदि ये letter accept नहीं करते हैं आपको दुसरा form ही देते हैं तो वो case में वो form को simply आप भर लीजेगा आपको इसको ही copy करके जो है आपका address और यहाँ पे जो लिखा हुआ है यह सारा कुछ जो है आपको काम में आएगा उस वक्त तो आपको simply वो ही form भर देना है और ज्यादा तर bank में आपको application ही लिखके देना भी होता है ठीक है वो bank to bank depend करता है तो दोस्तों इस प्रकार से जो है आप अपना bank account का address को आसानी के साथ change कर सकते हैं मुझे उम्मीद है क